नमस्कार दोस्तों, welcome our channel cric eleven hub पे आपको एक और बार स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे Sharjah Warriors versus M I Emirates international T twenty league match number nine, जो छब्बीस जनवरी फ्राइडे इंडियन टाइम के मुताबिक शाम आठ बजे शारजा क्रिकेट स्टेडियम शारजा पे होने वाला है। उसी मैच के बारे में वीडियो पे बात करेंगे। Stats, head to head, venue, ये वो बहुत देख चुके हैं, कुछ नहीं हुआ उससे। अभी टाइम आया है स्टैट्स से निकालिए और स्मार्ट बनिए। प्रैक्टिकल में मैच पे क्या क्या होगा और क्या नहीं होगा वो समझिए। तो वीडियो पे बिना स्किप किए आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अभी बस इतना ही करना है, बाकी हम पे छोड़ दीजिए। pitch report, तो चलिए दोस्तों pitch report देखते हुए वीडियो शुरू करते हैं। शारजा का स्टोर स्टेडियम है, ये पूरा बैटिंग पैराडाइज है जहाँ पे बैट्समैन के लिए बहुत मदद है। ग्राउंड जो है ये भी बहुत छोटा है डायमेंशनली, तो ग्राउंड पे बैट्समैन के लिए अपना शॉट खेलने के लिए बहुत ज़्यादा मदद भी मिलता है। लेकिन यहाँ पे जो है एक जो मैच है उनमें देखा गया है सेकेंड इनिंग्स पे स्पिनर को थोड़ा बहुत टर्न भी मिलता है एंड पिच जो है बहुत ज़्यादा स्लो भी हो गया हो जाता है। तो पहला जो एक मैच हुआ है इनमें उनमें भी हम लोग दो सौ के आसपास फास्ट इनिंग्स स्कोर देखने के मिला था, लेकिन सेकेंड इनिंग्स पे रन बहुत ही आसानी से नहीं बन रहा था। तो सेकेंड इनिंग्स पे रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल का हो सकता है। तो टीमें जो है यहाँ पे टॉस जीत के बैटिंग फर्स्ट करना ज़्यादा प्रेफर कर सकता है। हेड टू हेड रिकॉर्ड, दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो कुछ खास नहीं है। दोनों टीमें सिर्फ दो मैच पे ही आमना सामना हुआ है, जिसमें से दो मैच पे ही मुंबई एमिटर्स ने जीत हासिल कर पाया है। तो रिकॉर्ड में अभी तक शारजा वॉरियर्स खाता नहीं खोला है और अभी जो इस सीजन चल रहा है इस सीजन पे भी मुंबई एमिटर्स ने टेबल पे टॉप के पोजीशन पे थ्री मैच खेल के दो मैच के पे जीत एक मैच के हार के साथ, और शारजा वॉरियर्स ने दो मैच खेल के एक मैच के जीत एक मैच के हार के साथ नंबर फिफ्थ के पोजीशन पे थोड़ा सा तो स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है M I Emirates as a team. लेकिन शारजा वॉरियर का होम ग्राउंड शारजा पे मैच होने वाला है, तो एक फाइटेबल मैच की उम्मीद हम लोग कर ही सकता है दोनों टीमों से ही। प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन, तो चलिए दोस्तों सबसे पहले शारजा वॉरियर का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देख लेते। तो ओपनिंग में हम लोग मार्टिन गप्टिल, उसके साथ जॉसन चार्ल्स, कप्तान Tom Kohler Cadmore, wicket keeper batsman Niroshan Dickwella, Louis George, Vishal Hamid, Daniel Sams, Chris Woakes, Mahmood Zahidullah, Maheesh Theekshana, Qais Ahmad और दिलशान मधुशंका को हम लोग शारजा वॉरियर्स की तरफ से इस मैच में खेलते हुए देख सकता है। शारजा वॉरियर्स की तरफ से मार्टिन गप्टिल और दिलशान मधुशंका इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आ सकता है प्लेइंग इलेवन में। शारजा वॉरियर्स की तरफ से शारजा वॉरियर्स अगर पहले बैटिंग करेगा तो उस टाइम पे हम लोग मार्टिन गप्टिल को बैटिंग करते हुए देखेंगे और जब बॉलिंग करने आएगा तब दिलशान मधुशंका इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आ सकता है। और अगर शारजा वॉरियर्स पहले बॉलिंग करेगा उस टाइम पे दिलशान मधुशंका प्लेइंग इलेवन में रहेगा और मार्टिन गप्टिल इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आ सकता है। तो ऐसा हो सकता है शारजा वॉरियर का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन। उसके बाद शारजा वॉरियर्स का बॉलिंग की बात करें तो Daniel Sams, Chris Woakes, Mohammad Zahidullah, महेश तीक्षणा, क्वाइसा अहमद और दिलशान मधुशंका, टोटल छह ऑप्शन है। उसके साथ लुइस जॉर्जी और बिसल हमीद भी आपको बॉलिंग करते हुए देख सकता है एक से दो ओवर Sharjah Warriors की तरफ से। Sharjah Warriors की तरफ से शुरुआती ओवर की बात करें तो दिलशान मधुशंका के साथ क्रिस ओक्स आपको शुरुआती ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। पावर प्ले पे डैनियल सैम्स भी आपको एक आध ओवर करते हुए देख सकता है Sharjah Warriors की तरफ से। और डेथ ओवर में यही तीन bowler Daniel Sams, Chris Woakes और दिलशान मधुशंका मिलके आपको Sharjah Warriors की तरफ से डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे हम लोग। उसके बाद एम आई एमिरेट्स की तरफ से ओपनिंग में मोहम्मद वासिम, उसके साथ कुशल परेरा, वन डाउन पे विकेट कीपर बैट्समैन और कप्तान निकोलस पूरन, उसके बाद Andre Fletcher, Tim David, Dwayne Bravo, Akeal Hosein, Trent Boult, Fazal Farooqi, Waqar Salamkheil, Mohammad Rohit Khan, Will Smith या अंबाती रायडू को हम लोग इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आ सकता है एम आई एमिरेट्स की तरफ से। तो अगर एम आई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा तो उस टाइम पे will Smith या अंबाती रायडू में से कोई प्लेइंग इलेवन में रहेगा और बाद में जब बॉलिंग करने आएगा तो वकार सलामखिल को हम लोग इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में आ सकते हुए देख सकता है। अगर पहले बॉलिंग करेगा तो उस टाइम पे वकार सलीम खिल आपको प्लेइंग इलेवन में देखेंगे और will Smith या अंबाती रायडू में से कोई इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में आ सकता है बाद में जब बैटिंग करने आएगा। तो एम आई एमिरेट्स की तरफ से बॉलिंग की बात करें तो Dwayne Bravo, Akeal Hosein, Trent Boult, Fazal Farooqi, Waqar Salamkheil और मोहम्मद रोहित खान को हम लोग एम आई एमिरेट्स की तरफ से बॉलिंग करते हुए देखेंगे। एम आई एमिरेट्स की तरफ से शुरुआती ओवर की बात करें तो अकील हुसैन के साथ ट्रेंट बोल्ट आपको शुरुआती ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। फजल फारूकी भी आपको पावर प्ले पे एक आध ओवर बॉलिंग करते हुए देख सकता है। और डेथ ओवर की बात करें तो डेथ ओवर में ट्रेंट बोल्ट के साथ फजल फारूकी आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। ड्रैन ब्रेवो भी आपको डेथ ओवर में अच्छा खासा बॉलिंग करते हुए देख सकता है एम आई एमिरेट्स की तरफ से। स्मॉल लीग डिसेंट पिक, तो दोस्तों अपने स्मॉल लीग पे डिसेंट पिक क्या रहेगा वो देख लेते। तो Sharjah Warriors की तरफ से Martin Guptill, Johnson Charles, Daniel Sams, Chris Woakes, Maheesh Theekshana और दिलशान मधुशंका को आप अपने स्मॉल लीग पे पिक कर सकते हो। Martin Guptill, Johnson Charles opening में बैटिंग करते हुए आएगा, दोनों ही हार्ड हिटर बैट्समैन है, जब तक क्रीज पे रुकेगा हिट करते हुए जाएगा, बहुत ही खतरनाक प्लेयर है, तो आप इन दोनों को अपने स्मॉल लीग पे पिक कर सकते हो। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, तो अगर Sharjah Warriors पहले बैटिंग करेगा तो उस टाइम पे ये दोनों आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। डैनियल सैम्स और क्रिस ओक्स की बात करें तो दोनों ही बहुत ही बढ़िया बॉलर है, शुरुआती पावर प्ले और डेथ ओवर में हम लोग इनको बॉलिंग करते हुए देख सकता है और ऊपर बैटिंग करने भी आ सकता है दोनों ही, तो आपके लिए ये दोनों भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। उसके बाद महेश तीक्षणा और दिलशान मधुशंका भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, खासकर अगर Sharjah Warriors सेकंड बॉलिंग करेगा उस टाइम पे महेश तीक्षणा आपके लिए बहुत ही जबरदस्त ऑप्शन हो सकता है, अच्छा खासा टर्न मिल सकता है सेकंड इनिंग्स पे, तो उस टाइम पे महेश तीक्षणा बहुत ही जनरस साबित हो सकता है। दिलशान मधुशंका भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, अगर Sharjah Warriors पहले बॉलिंग करेगा तो उस टाइम पे आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि शुरुआती और डेथ ओवर में बॉलिंग करता है और सबसे ज़्यादा विकेट वही टाइम पे मिलता है शुरुआती ओवर में और डेथ ओवर में, तो दिलशान मधुशंका भी आपके स्मॉल लीग पे एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। उसके बाद एम आई एमिरेट्स की तरफ से Mohammad Wasim, Kusal Perera, Nicholas Pooran, Devon ड्रैन ब्रावो, ट्रेंट बोल्ट और फजल फारूकी को आप अपने स्मॉल लीग पे पिक कर सकते हो। मोहम्मद वासिम और कुशल पेरेरा ओपनिंग में बैटिंग करते हुए आ सकता है एमआई एमिरेट्स की तरफ से, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, बैटिंग फ्रेंडली पिच है, तो अगर पहले बैटिंग करेगा एमआई एमिरेट्स तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। आप इन दोनों को ही अपने स्मॉल लीग पे पिक कर सकते हो। निकोलस पुरान भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, वन डाउन पे बैटिंग करते हुए आएगा, विकेट कीपिंग करेगा और कप्तान का जिम्मेदारी भी है, जब तक क्रीज पे रुकेगा हिट करते हुए जाएगा, बहुत ही खतरनाक टी ट्वेंटी प्लेयर है, तो आप इनको भी अपने स्मॉल लीग पे पिक करिए। उसके बाद डैन ब्रावो, ये भी बहुत ही बढ़िया टैलेंटेड ऑलराउंडर है, नया करके बोलने की जरूरत नहीं है, कितना टैलेंटेड प्लेयर है आप जानते ही है। तो अगर एमआई एमिरेट्स पहले बॉलिंग करेगा उस टाइम पे आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। सेकेंड इनिंग्स पे भी अच्छा ऑप्शन हो सकता है क्योंकि पिच थोड़ा सा स्लो डाउन हो सकता है, उस टाइम पे डैन ब्रावो बहुत ही खतरनाक हो सकता है स्लोअर बॉल के साथ, और बैटिंग से भी आपको पॉइंट दिला सकता है, तो आपके टीम के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। ट्रेंट बोल्ट और फजल फारूकी की बात करें तो ये दोनों भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। अगर चाहे टीम शुरुआत में बॉलिंग करे या बाद में बॉलिंग करे, इन दोनों को शुरुआत में अच्छा खासा विकेट निकालने का क्षमता रखता है दोनों ही, और डेथ ओवर में भी ये दोनों बॉलिंग करेगा तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। चाहे टीम शुरुआत में बॉलिंग करे तो उस टाइम पे और भी अच्छा ऑप्शन होगा, लेकिन सेकंड बॉलिंग करेगा तो उस टाइम पे भी अच्छा ऑप्शन होगा। तो इन दोनों को आप अपने स्मॉल लीग पे पिक कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। Small league safest captain vice captain. तो दोस्तों अगर आप अपने स्मॉल लीग पे थोड़ा सा सेफेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो Sharjah Warriors की तरफ से जॉनसन चार्ल्स और डैनियल सैम्स आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। जॉनसन चार्ल्स थोड़ा सा तो रिक्सी होगा लेकिन सेफेस्ट आप बोल सकते हो, लास्ट दो मैच में बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन दिया है। तो अगर Sharjah Warriors पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे आप जॉनसन चार्ल्स के साथ निडर होकर जा सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है क्योंकि शुरुआत में बैटिंग पे बहुत ही बढ़िया रन है। उसके साथ डैनियल सैम्स भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। डेथ ओवर में शुरुआती ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे और अच्छा खासा विकेट निकाल लेता है और ऊपर बैटिंग करने भी आएगा, तो आपके टीम के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा सेफेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन में। उसके बाद एमआई एमिरेट्स की तरफ से आप निकोलस पुरन और ट्रेंट बोल्ट को ट्राई कर सकते हो। निकोलस पुरन बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अगर एमआई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे आप निकोलस पुरन के साथ जा सकते हो, वन डाउन पे बैटिंग करते हुए आएगा एमआई एमिरेट्स की तरफ से, विकेट कीपिंग सेक्शन से भी आपको पॉइंट दिलाएगा, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। ट्रेंट बोल्ट पहले ही बता चुका है, ट्रेंट बोल्ट भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। शुरुआत में इनको अच्छा खासा विकेट निकाल लेता है और इस टाइम तो डेथ ओवर में भी बॉलिंग कर रहा है। लास्ट दो मैच पे बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया है, तो आप इनके साथ भी जा सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। उसके बाद small league risky captain vice captain. तो दोस्तों अगर आप अपने स्मॉल लीग पे कैप्टन वाइस कैप्टन में थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो Sharjah Warriors की तरफ से क्रिस वोक्स और महेश तीक्षणा को ट्राई कर सकते हो। महेश तीक्षणा बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा क्योंकि Sharjah Warriors अगर सेकेंड बॉलिंग करेगा उस टाइम पे महेश तीक्षणा आपके लिए तुरुप का इक्का हो सकता है। स्पिनर को बहुत बढ़िया मदद मिलता है। पहला जो मैच हुआ था उनमें भी इनको अच्छा खासा विकेट मिला था, तो इस इस पिच पे महेश तीक्षणा आपके लिए अच्छा हो सकता है। क्रिस वोक्स भी अच्छा ऑप्शन होगा, बैटिंग से भी आपको पॉइंट दिला सकता है और बॉलिंग से भी अच्छा खासा बॉलिंग करता है, तो आपके टीम के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेके इन दोनों को ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कर सकते हो।
एम आई एमिरेट्स की तरफ से महमूदुल्लाह वासिम और फजल फारूकी को आप ट्राई कर सकते हो। महमद वा, महमूदुल्लाह वासिम बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, बहुत ही टैलेंटेड बैट्समैन है। अगर एम आई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे इनके साथ आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन में जा सकते हो। फजल फारूकी भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, इनको भी अच्छा खासा विकेट लेने का क्षमता रखता है, थोड़ा सा रिस्क ही होगा पर रिस्क को रिवार्ड में बदल सकता है फजल फारूकी, आप जा सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। थोड़ा सा रिस्क होगा लेकिन रिस्क को रिवार्ड में बदलना जानता है ये प्लेयर, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है, आप चाहे तो जा सकते हो। उसके बाद यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन, तो दोस्तों अगर आप जी एल पे, मिनी जी एल पे, खासकर मिनी जी एल पे या स्मॉल लीग पे भी, स्मॉल लीग पे मतलब थ्री फोर मेंबर में भी अगर अगर थोड़ा सा यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन सोचना चाहते हो तो Sharjah Warriors की तरफ से टॉम कोलियर कैडमोरे बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। उसके साथ साथ लुइस जॉर्जी और क्वाइस अहमद भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। टॉम कोलियर कैडमोरे वन डाउन पे बैटिंग करते हुए आएगा, बहुत ही टैलेंटेड हार्ड हिटर बैट्समैन है, जब तक ये भी रुकेगा हिट करते हुए जाएगा, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अगर Sharjah Warriors पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे आप टॉम कोलियर कैडमोरे को ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लुइस जॉर्जे ये भी बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है, लेकिन रिसेंट टाइम पे बॉलिंग ज़्यादा नहीं कर रहा है और बैटिंग भी थोड़ा सा नीचे आ रहा है, इसीलिए थोड़ा सा रिस्क है, लेकिन आप जा सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। क्वाइस अहमद की बात करें तो क्वाइस अहमद भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, इनको भी अच्छा खासा विकेट मिल जाता है। लोगों ने महेश तीक्षणा को ट्राई करेगा, आप अगर क्वाइस अहमद के साथ जा सकते हो। अगर Sharjah Warriors सेकंड बॉलिंग करेगा उस टाइम पे आप स्पिनर को अच्छा खासा मदद मिल सकता है, तो उस टाइम पे क्वाइस अहमद को आप ट्राई कर सकते हो। एम आई एमिरेट्स की तरफ से कुशल परेरा और टिम डेविड को आप ट्राई कर सकते हो। कुशल परेरा बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, टैलेंटेड बैट्समैन है, ओपनिंग में बैटिंग करते हुए आ सकता है। एम आई एमिरेट्स की तरफ से आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर एम आई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे आप कुशल परेरा को ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। टिम डेविड भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, थोड़ा सा नीचे बैटिंग करने आ रहा है, तो जिस टीम पे एम आई एमिरेट्स की टॉप ऑर्डर को आप छोड़ रहे हैं उस टीम पे आप टिम डेविड को ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। दो तीन ओवर बॉलिंग भी कर सकता है आप, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप चाहे तो ये टिम डेविड को भी अपने टीम पे कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इन लोगों को कॉम्बिनेशन के हिसाब से मिनी जी एल पे, खासकर जी एल पे तो सभी लोग को ट्राई करना सभी में, लेकिन मिनी जी एल पे इन लोगों को कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई करना, दो तीन कॉम्बिनेशन बना के सिचुएशन के हिसाब से आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। Sharjah Warriors versus M I Emirates match की dream11 team क्या होगा वो देख लेते।
उससे पहले दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किए तो जल्दी से टेलीग्राम पर जाकर सर्च करिए cric eleven hub official, हमारे चैनल दिखाई देगा नीचे डिस्क्रिप्शन पर और कमेंट सेक्शन पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप डायरेक्ट टेलीग्राम पर जुड़ सकते हो। टेलीग्राम बहुत ही जरूरी है क्योंकि फाइनल अपडेट वहीं पे दिया जाएगा, तो टेलीग्राम पे जल्दी से जुड़ जाइए।
तो चलिए दोस्तों स्मॉल लीग का टीम देख लेते हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन से हम लोग निकोलस पुरान, जॉनसन चार्ल्स और कुशल परेरा को ट्राई किया है। आप चाहे तो अपने टीम पे एंड्रे फ्लेचर को भी ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। टू डाउन पे बैटिंग करते हुए आएगा एम आई एमिरेट्स की तरफ से, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हो। निकोलस पुरान बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, वन डाउन पे बैटिंग करते हुए आएगा।
हिट और मिस टाइप वाला प्लेयर है, लेकिन बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। अगर एमआई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे आपकी टीम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त पिक। विकेट कीपिंग की भी करेगा एमआई एमिरेट्स की तरफ से, कप्तान का जिम्मेदारी भी है, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा। जॉनसन चार्ल्स, ये भी थोड़ा सा हिट और मिस टाइप वाला प्लेयर है, लेकिन अच्छा ऑप्शन होगा। पिच के मुताबिक जॉनसन चार्ल्स आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है और लास्ट दो मैच पे अच्छा प्रदर्शन किया है, तो आप लोग इनको पिक किया है। कुशल पेरेरा भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा, ओपनिंग में बैटिंग करते हुए आएगा, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। अगर एमआई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा उस टाइम पे आप कुशल पेरेरा को अपनी टीम पर ट्राई कर सकते हो। हम लोग फिलहाल के लिए पिक किया है, आप चाहे तो कुशल पेरेरा के जगह पे एंड्रे फ्लेचर को भी अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बैटिंग सेक्शन पे चलते हैं। बैटिंग सेक्शन से हम लोग वासिम महमूद को पिक किया है, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, ओपनिंग में बैटिंग करते हुए आएगा एमआई एमिरेट्स की तरफ से। लास्ट दो मैच पे थोड़ा बहुत तो अच्छा प्रदर्शन किया है, हम लोग फिलहाल के लिए पिक किया है, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अगर एमआई एमिरेट्स पहले बैटिंग करेगा तो हम लोग पिक तो करेंगे ही, अगर एमआई एमिरेट्स सेकंड बैटिंग करेगा उस टाइम पे हम इन, हम लोग इनको चेंज कर देगा। तो फिलहाल के लिए हम लोग इनको पिक किया है। टिम डेविड को चाहे तो आप अपनी टीम पे ट्राई कर सकते हो। टॉम खुलेर कैडमोरे और मार्टिन गप्टिल दोनों ही बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा Sharjah Warriors की तरफ से। टॉम खुलेर कैडमोरे वन डाउन और मार्टिन गप्टिल ओपनिंग में बैटिंग करते हुए आएगा, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अंबाती रायडू इंपैक्ट प्लेयर के रूप में खेलते हुए आ सकता है। बिसाल हमीद को आप जीएल पर ट्राई कर लीजिएगा। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन पे चलते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से हम लोग डैनियल सैम्स को पिक किया है, बहुत ही बढ़िया टैलेंटेड प्लेयर है, अपना कोटे का चार ओवर बॉलिंग करेगा। शुरुआती पावर प्ले और डेथ ओवर में हम लोग इनको बॉलिंग करते हुए देखेंगे। उसके साथ साथ बैटिंग से भी अच्छा खासा प्रदर्शन कर सकता है, वो तो बोनस है, तो आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त पिक डैनियल सैम्स। उसके बाद डैन ब्रावो को भी आप अपने टीम पर ट्राई कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया टैलेंटेड प्लेयर है, लेकिन रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा खराब है, इसीलिए हम लोग पिक नहीं किया है। अगर एमआई एमिरेट्स पहले बॉलिंग करेगा उस टाइम पे हम लोग इनको बारे लेने के बारे में सोचेंगे, फिलहाल के लिए हम लोग छोड़ा है, आप चाहे तो अपनी टीम पर ट्राई कर सकते हो। जॉर्जी को हम लोग नहीं पिक किया है, आप चाहे तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, मेरे ख्याल से जीएल पे अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बॉलिंग सेक्शन पे चलते हैं। बॉलिंग सेक्शन से Trent Boult, Chris Woakes, Maheesh Theekshana और फजल फारूकी को हम लोग पिक किया है। आप चाहे तो दिलशन मधुशंका और अकील हुसैन को अपनी टीम पर ट्राई कर सकते हो, दोनों ही बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा अपनी टीम के लिए। दिलशन मधुशंका अगर Sharjah Warriors पहले बॉलिंग करेगा उस टाइम पे आप दिलशन मधुशंका को अपनी टीम पर ट्राई कर सकते हो। अकील हुसैन भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। शुरुआती पावर प्ले पे हम लोग उनको अच्छा खासा ओवर करते हुए देख सकता है और जब विकेट लेके जाता है, गुच्छों में विकेट लेके जाता है, तो जीएल पे एक दो टीम पे इनको जरूर ट्राई कर लीजिएगा। आप चाहे तो स्मॉल लीग पे भी अपनी टीम पे ट्राई कर सकते हो। हम लोग ट्रेंट बोल्ट और फैजल फारूकी को ट्राई किया है एमआई एमिरेट्स की तरफ से, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अगर एमआई एमिरेट्स पहले बॉलिंग करेगा तो उस टाइम पे और भी अच्छा ऑप्शन होगा, लेकिन आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप इन दोनों को पिक किया है, आप भी अपने टीम पर ट्राई कर सकते हो। क्रिस वोक्स और महेश तीक्षणा Sharjah Warriors की तरफ से बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन होगा। क्रिस वोक्स तो आपको बैटिंग से भी प्रदर्शन करके दे सकता है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। उसके साथ साथ शुरुआती और डेथ ओवर में भी हम लोग इनको बॉलिंग करते हुए देखेंगे क्रिस वोक्स, तो आपके लिए बहुत ही जबरदस्त पिक। महेश तीक्षणा भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। अगर Sharjah Warriors सेकंड बॉलिंग करेगा उस टाइम पे आप महेश तीक्षणा को आप कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है। क्वाइस अहमद को भी आप ट्राई कर सकते हो, Sharjah Warriors अगर सेकंड बॉलिंग करेगा उस टाइम पे आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। बाकी आप जेल पे ट्राई कर लीजिएगा।
उसके बाद कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो हम लोग फिलहाल के लिए निकोलस पूरन को कैप्टन और डैनियल सैम्स को वाइस कैप्टन में ट्राई किया है। आप चाहे तो रिवर्स भी कर सकते हो या अन्य किसी के साथ जा सकते हो, ऑप्शन आपको वीडियो के अंदर पहले ही बता चुका है। तो ये रही हमारी अभी तक का टीम। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।